दोस्तों, स्वागत है आपका इस एपिसोड में। दोस्तों, आज हम इस एपिसोड में आपको ये बताएंगे कि latitude Longitude को DMS यानी कि डिग्री मिनट सेकंड में कैसे बदलें और इसके वाइसी वर्सा यानी इसका रिवर्स, यदि आपके पास DMS में अगर Lat Long है तो उसको डेसिमल में कैसे बदलें, इस बारे में हम जानते हैं कि क्या तरीका है, किस प्रकार से इसको चेंज किया जा सकता है। अक्सर इसको चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है, तो हम एक बहुत आसान तरीका बताएंगे और आपको एक ऐसा तरीका भी बताएंगे जो एक फैसिलिटेटर इस सुविधा को प्रोवाइड कराता है अपने वेबसाइट के माध्यम से। दोनों के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम गूगल मैप्स में जाते हैं और कोई लोकेशन ले लेते हैं कि जिसका हम Lat Long डेसिमल में लेकर के DMS में कन्वर्ट करेंगे और DMS में लेकर के डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। तो दोस्तों, दोस्तों maps dot Google dot com पे जाएं और इसमें कोई भी लोकेशन आप ले लें। जैसे दोस्तों कोई भी ले लेते हैं हम, यहाँ पर लोकेशन कोई भी ले लेते हैं, जैसे कोई फेमस प्लेस है उसका ले लेते हैं। दोस्तों जैसे ये पटपड़गंज आपको दिख रहा होगा तो इसकी लोकेशन ले लेते हैं। तो इसका Lat Long कैसे पता करें, यहाँ पे राइट क्लिक करें जहाँ का भी Lat Long आपको लेना है और what is here click करेंगे तो यहाँ पर नीचे आपको डिस्प्ले हो जाएगा कि इसका Lat Long क्या है। तो दोस्तों इसको कॉपी कर लेते हैं हम लोग, कॉपी करके एक टेक्स्ट में इसको रख लेते हैं जिससे कि तो दोस्तों ये डेसिमल वर्जन है आपका Lat Long का। अब इस डेसिमल वर्जन को हम आपको DMS में कन्वर्ट करके दिखाएंगे कि कैसे ये होता है। तो दोस्तों इसको कॉपी कर लीजिए आप और यहीं पर ये सबसे जो आसान तरीका है जो सर्च गूगल मैप है यहीं पे आप पेस्ट कर दीजिए। तो जैसे ही आप इस पर पेस्ट करेंगे फिर इसको सर्च में जाएंगे, सर्च करिए तो आप ये देखिए यहाँ पर लेफ्ट साइड में इसका DMS वर्जन सबसे ऊपर डिस्प्ले हो जाता है। तो ये सबसे अच्छा तरीका है, सबसे आसान तरीका है DMS वर्जन में लाने का। लेकिन यदि आप ऐसा नहीं चाहते हैं कि आप इस तरह से गूगल मैप के थ्रू कन्वर्ट करें तो आप डेसिमल के जो Lat Long आप हैं आपके हैं उसको आप एक दूसरी यूटिलिटी में जाकर भी ऐसा कर सकते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले उस यूटिलिटी को सर्च करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों गूगल में जाइए और गूगल में यहाँ पर उसके सर्च बॉक्स में लिखिए latitude एंड Longitude कन्वर्जन। ऐसा आप करेंगे तो दोस्तों एक आपकी ये F C C dot G O V एक साइट आती है और इसमें जो सर्च में आएगा आप इसको ओपन कर लें, राइट बटन क्लिक करके एक नई विंडो में आप ओपन कर लें तो ये एक नई विंडो ओपन हो जाती है और इसमें प्रोविज़न दिया हुआ है कि degree minute second to decimal और नीचे दिया हुआ है decimal degree to degree minute second. तो दोस्तों अभी हमारे पास डेसिमल का वर्जन आया हुआ है तो इससे हम कन्वर्ट करते हैं डिग्री मिनट सेकंड के लिए। तो सबसे पहले हम इनको सबसे पहले latitude कॉपी कर लेते हैं। ये हम latitude कॉपी कर लिए और यहाँ पर latitude में इसको हमने पेस्ट कर दिया और साथ ही हम अब Longitude को कॉपी कर लेते हैं और ये यहाँ पर पेस्ट कर दिया। तो आप यहाँ पर डायरेक्टली फीड करके आप इसको निकाल सकते हैं। अब हम क्लिक करेंगे convert to degree minute second में, तो नीचे आपके रिजल्ट डिस्प्ले करेगा। तो दोस्तों ये नीचे देखिए रिजल्ट डिस्प्ले कर दिया। इसमें 28 degree 37 minute and 11.7012 ये आपका फिगर आ रहा है। ये फिगर आपका उससे मैच भी कर रहा है। देखिए यहाँ पर ऊपर ये डिस्प्ले भी कर रहा है, ये सेम फिगर वहाँ पे आ रही है, बल्कि मोर एक्यूरेट यहाँ पे आ रही है। इसी तरह Longitude है आपका, Longitude भी हमारा मैच कर रहा है। तो दोस्तों ये तो हुआ डेसिमल से डिग्री में कन्वर्ट करने का मेथड। अब हम ये जानते हैं कि आपका अगर DMS में दिया हुआ है डेटा, यानी डिग्री मिनट सेकंड में दिया हुआ है, तो उसको डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं। दोस्तों कहीं नहीं जाना है आपको, यहीं ऊपर जो आपका ये पेज में ही दिया हुआ है यहीं पे एंटर करना है। हालांकि मुझे इसको बताने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि आप ये बहुत ही सेल्फ एक्सप्लेन्ड है। तो हम सबसे पहले latitude जो यहाँ पर डिग्री मिनट सेकंड दिया हुआ है इसको यहाँ पे भरेंगे और 28 डिग्री है और 37 मिनट्स है और यहाँ पर आपका 11.7, हम वही फिगर ले लेते हैं जो यहाँ पर दी हुई है 11.7। इस फिगर को हम लोग ले लेते हैं। इसके जो चूंकि इसने डेसिमल के बाद 4 डिजिट तक दिया हुआ है तो हम लोग उसको चलिए इग्नोर करते हैं। हालांकि उससे भी आप निकाल सकते हैं। हम खाली ये दिखाना चाह रहे हैं आपको कि आपको जो गूगल मैप के थ्रू मिला हुआ है उसको कैसे कन्वर्ट किया जाएगा। आप जो चाहे फिगर यहाँ पर डालकर कन्वर्ट कर सकते हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है। यहाँ पे 38.3, तो ये फिगर हमने डाल दी latitude और Longitude की। अब हम कन्वर्ट टू डेसिमल में करेंगे तो ये यहाँ पर latitude Longitude के डेसिमल वैल्यू में कन्वर्ट करके हमको रिजल्ट्स देगा। तो दोस्तों देखिए नीचे डिस्प्ले हो गया है। नीचे जो डिस्प्ले हुआ है आप इसको इससे मैच करा सकते हैं। इसमें थोड़ा सा डिफरेंस आपको इसलिए दिख रहा है क्योंकि यहाँ पर 38.295 की फिगर यहाँ पर थी, लेकिन हमने केवल 38.3 यहाँ पर एंटर किया हुआ है, इसलिए आपको माइन्यूट सा डिफरेंस यहाँ पे दिख रहा है। हालांकि राउंड ऑफ इसको करेंगे तो वही फिगर आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों ये तरीका हुआ आपको Lat Long को कन्वर्ट करने का डेसिमल से DMS में और DMS से डेसिमल में। तो दोस्तों आपने जानकारी ली, आप इसको इस्तेमाल करें अपने काम में, अपने काम में, कार्य में। दोस्तों अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई जानकारी के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।